नमस्कार दोस्तों, ब्रिटिशर्स ने अपने education रिफॉर्म्स को कंटिन्यू रखा। नेक्स्ट वो लेकर आए sargent scheme of education 1944। इस कमेटी के जो चेयरमैन थे वो थे John Sargent. British India government ने एक कमेटी सेटअप करी जिसमें 22 मेंबर थे। इस कमेटी की ड्यूटी थी कि वो education के ऊपर एक comprehensive report जो है वो लेकर आए, पूरी तरह वो स्टडी करे, उसकी कमियां स्टडी करे और सुजेशन दे गवर्नमेंट को कि अब उसमें कौन-कौन से रिफॉर्म उनको चाहिए। ये पहली कमेटी थी जिसने प्री प्राइमरी से लेकर university level तक की education सिस्टम को स्टडी करा और उस पर रिकमेंडेशन दी। तो देखिए, इससे पहले जो कमेटियां आई थी, जैसे सैडलर था वो यूनिवर्सिटी की बात कर रहा था, हार्टोग प्राइमरी education की बात कर रहा था। अब इस कमेटी ने प्री प्राइमरी से लेकर university level तक की education में रिफॉर्म की बात कही। इस कमेटी ने एक एम रखा कि हम जो इंडिया में जो स्टैंडर्ड ऑफ education है वो नेक्स्ट फोर्टी ईयर में इंग्लैंड के इक्वलेंट कर देंगे। देखिए, इसके बाद सबसे ज़्यादा हल्ला गुल्ला इसी चीज़ पे होगा कि हम चालीस साल में क्यों उसके बराबर हो रहे हैं, हम जल्दी क्यों नहीं हो रहे हैं, तो ये हम आगे चल के देखेंगे। तो पहली रिकमेंडेशन थी, इन्होंने बोला कि आप जो है प्री प्राइमरी education को प्रमोट करो। कैसे? आप इसके लिए नर्सरी स्कूल सेटअप करो कि जो बंदा प्राइमरी में एडमिशन ले रहा है उसको पहले प्री प्राइमरी education करनी पड़ेगी, उसी के बाद वो प्राइमरी education में एडमिशन ले सकेगा। प्री प्राइमरी education आपको फ्री प्रोवाइड करनी होगी। इस कमेटी ने बोला कि जो भी लड़के और लड़कियां छः से चौदह साल के हैं उनको आप यूनिवर्सल फ्री और कंपलसरी education दो, कि उनके लिए education लेना कंपलसरी हो जाएगा और उनको आप education भी फ्री दो। इन्होंने बोला कि हाई स्कूल जो है वो दो तरह के होने चाहिए, एक एकेडमिक और एक टेक्निकल। जो एकेडमिक होंगे उसमें education of arts pure science के ऊपर स्ट्रेस दिया जाएगा और जो टेक्निकल होंगे उसमें इंडस्ट्रियल और कमर्शियल सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। वो चाहते थे कि हाई स्कूल से जो स्टूडेंट पढ़ के आ रहे हैं वो दो तरह के आए, एक तो एकेडमिक हो और एक जो है वो टेक्निकल स्टडीज़ में एक्सपर्ट हो। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि यूनिवर्सिटी में कोऑपरेशन के लिए आपको सेंटर लेवल पे आपको एक कमीशन सेटअप करना होगा। किसकी तर्ज पे? जैसे यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन था इंग्लैंड में। अगर आप ऐसा कमीशन सेटअप कर देते हो तो क्या होगा कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी के बीच में कोऑपरेशन बढ़ेगा और education का जो है स्टैंडर्ड बढ़ेगा। ये पहली कमेटी थी जिसने हैंडीकैप जो पर्सन थे उनकी education की तरफ सरकार का अटेंशन खींचा। इन्होंने रिकमेंड करा कि जो हैंडीकैप पर्सन है आप उनकी पढ़ाई के लिए भी ध्यान दो ताकि उनके भी इंटरेस्ट सेव कर सके हम। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि अगर आप वर्कर की क्वालिटी इंप्रूव करना चाहते हो तो आपको प्रीलिमिनरी जो ट्रेनिंग है वो टेक्निकल हाई स्कूल्स में देनी होगी और आपको टेक्निकल डिपार्टमेंट सेटअप करने होंगे ताकि वहाँ से अच्छे वर्कर जो है वो प्रोड्यूस हों और आपकी इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो। इस कमेटी ने कहा कि आपके जो टीचर हैं वो वेल ट्रेन होने चाहिए। इसके लिए आप ट्रेनिंग कॉलेज सेटअप करो। अगर टीचर वेल ट्रेंड होंगे तो आपके स्टूडेंट हैं वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोड्यूस होंगे। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि आप एक एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो सेटअप करो जो ध्यान देगा कि स्टूडेंट्स को कैसे नौकरी मिलेगी, कैसे उनकी एम्प्लॉयमेंट होगी।
इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो पढ़ाई में मदर टंग होनी चाहिए या वर्नाकुलर लैंग्वेज होनी चाहिए रादर देन इंग्लिश। इंग्लिश को आप सेकेंडरी लैंग्वेज बना दो, आप प्राइमरी जो है वो वर्नाकुलर लैंग्वेज ही रखो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग education में पार्टिसिपेट कर सकें। इस कमेटी ने कहा कि इस education स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको डिपार्टमेंट ऑफ education सेटअप करना पड़ेगा सेंट्रल लेवल के ऊपर। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि 10 से लेकर 40 साल तक जो भी पर्सन है उनको अडल्ट education दी जाए। तो अब देख लेते हैं कि इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या थे। देखिए, ये एक ऐसी कमेटी थी जिन्होंने पूरे का पूरा जो कंसोलिडेट कर दिया जो पहले वाले कमीशन थे, जो पहले वाले कमीशन कह रहे थे, इन्होंने एक सिंगल रिपोर्ट में दे दिया और कुछ एक्स्ट्रा रिकमेंडेशन दे दी। इन्होंने pre-primary level से लेकर university level तक की education में रिफॉर्म करने की बात कही। अब इस कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद गवर्नमेंट ने 40 करोड़ रुपए दिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, आप इस प्लान को इम्प्लीमेंट कर सको प्रोविंशियल लेवल के ऊपर। जो सबसे बड़ी बात कही थी कि 40 साल में इंडिया की education level England की education level के इक्वल कर दिया जाएगा, अब उस टाइम फ्रेम को कम करके 16 साल कर दिया गया और गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट कर लिया कि जो प्राइमरी education है वो फ्री होनी चाहिए। अभी इस कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी बनाई गई 1945 में, जो बाद में 1956 में यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन बन गया। इस कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर all India technical education committee बनाई गई और एक कमेटी बनाई गई पॉलिटेक्निकल स्कूल्स की दिल्ली में। तो देखिए, sargent जो कमेटी थी इसने एक comprehensive स्टडी करी pre-primary level से लेकर university level तक और बहुत सारा रिकमेंडेशन करी। सरकार ने बहुत सारी रिकमेंडेशन एक्सेप्ट करी और उसको इम्प्लीमेंट करा, उसके लिए फाइनेंस प्रोवाइड करा। So hope now you understand कि sargent committee of education 1944 क्या थी। Thank you, thank you very much.